नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और ये एक और ऑन डिमांड वीडियो है और इस वीडियो को बनाने का जो डिमांड है वो आया है मिस्टर गैब्रियल फुकैन की तरफ से। तो सर सॉरी सबसे पहले तो कि आपका सरनेम मैं किसी भी तरह से गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूँ। तो अब दोस्तों देखते हैं इनने क्या डिमांड करी है कि इनने कमेंट सेक्शन में लिखा एक वीडियो के तीन दिन पहले कि how to open homeopathic clinic, how to increase patient flow and what fee should we charge to patient in the beginning of our practice, please share your experience. तो गैब्रियल जी सबसे पहले तो very big shout out to you और थैंक यू इतना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछने के लिए, क्योंकि जितना भी नॉलेज मैं यहाँ पे दे रहा हूँ अपने चैनल में वो बेसिकली दोनों प्रकार के व्यूअर्स के लिए है कि अगर आम लोग हैं, आम लोगों को कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो लोग इससे रेफरेंस लेके अपने इलाज के अंदर एक मदद पा सकते हैं। प्लस उससे ज़्यादा ये चैनल है डॉक्टर्स के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि homeopathic फील्ड की हालत इन दिनों कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। अब आपने जैसा कि बोला कि मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करूं, तो गैब्रियल जी जनरली लोगों के सवाल जो होते हैं उसके अंदर उनका एक्सपेक्टेशन एक शॉर्टकट जवाब के लिए होता है कि बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट कोई टिप ट्रिक टैक्ट डॉक्टर साहब बताएंगे जिससे हमारी प्रैक्टिस रातों रात बढ़ जाएगी। तो Gabriel ji very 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 sorry अगर आप भी ऐसा कुछ एक्सपेक्ट कर रहे थे तो ऐसा नहीं होता, आपको तपना पड़ता है। आज की तारीख में एक बी एच एम एस करके एक स्टूडेंट जो पास आउट होते हैं वो नाम के डॉक्टर होते हैं, आप जानते हैं, और ये कोयले के समान है। जब तक आप प्रैक्टिस के अंदर तपेंगे नहीं तो ये कोयला हीरा नहीं बनेगा। देखिए it is not all about the survival. यहाँ पे देखिए आप अगर बात कर रहे हैं सर्वाइवल की कि साहब हम homeopathic practice करके अपना खर्चा कैसे चला सकते हैं, और हो सकता है और कोई इस प्रैक्टिस से और ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा हो, है ना। नाइन्टी परसेंट लोग तो इस प्रैक्टिस से कुछ एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट ही नहीं करते, वो प्रैक्टिस लाइन में ही आना पसंद नहीं चल करते, वो इवन ट्राई तक नहीं करते। तो सबसे पहले प्रैक्टिस में आने के लिए दो तीन प्रकार के जो रोड़े हैं अपने इंडियन एजुकेशन सिस्टम में, मैं उन रोड़ों की बात करके बताऊंगा आपको, ठीक है ना। सबसे पहला जो रोड़ा है कि जनरली बंदे प्रैक्टिस, पहले अपन ये बात कर लें प्रैक्टिस कैसे बढ़ाना है, ये तो बहुत छोटा सा टॉपिक है, मैं आपको वीडियो के एंड तक क्लियर हो जाएगा। बट यहाँ पे अपने को मेन बात करना है कि प्रैक्टिस में बंदे आते क्यों नहीं हैं। मैं चौदह साल से इस भोपाल के इस एरिया में मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, मेरे को एक भी नहीं दिखा यहाँ पे नया कोई clinic खुलता हुआ। मैंने पचासों clinic देखे जो एलोपैथिक डॉक्टर बैठे, किसी ने एमडी रेडियोलॉजी करा तो उसने अपनी पैथोलॉजी, मतलब उसने अपने स्कैनिंग सेंटर खोला, किसी ने एमडी पैथोलॉजी करा तो उसने अपना पैथोलॉजिकल सेंटर खोला, नए जो डॉक्टर्स निकले जिनने एमडी करा उनने अपनी प्रैक्टिस चालू करी, ठीक है ना। हम डॉक्टर्स हॉस्पिटल्स के अंदर हम आए दिन नए नाम जुड़ते हुए देखते हैं कि कोई नया डॉक्टर आया MD medicine, he has just recently joined that hospital. But in 14 years of my career मैंने कोई भी नया homeopathic प्रैक्टिशनर अपने एरिया में ऊपर आता हुआ नहीं देखा, मेरे को नहीं दिखा अभी तक। ऐसा नहीं आया कि कोई नई clinic का नाम दिखा हो, को-, कोई नई clinic का बोर्ड लगा हो, या मेरे क्लाइंट ने आके बताया हो कि नहीं सर आपके अलावा यहाँ पे वो बंदा भी बैठा है, he is recently passed out और नया नया आया और बहुत अच्छा काम करता है, मैंने नहीं देखा। तो पहली चीज़, ये लोग आते क्यों नहीं हैं इस लाइन में? तीन कारण, तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं। पहला कारण, ग्लैमर नहीं है फील्ड में। अब ग्लैमर आएगा कहाँ से भाई? जब लब, जब यहाँ पे बंदे आके सक्सेसफुल होंगे इस फील्ड में तब तो ग्लैमर आएगा ना, ऐसे ही ग्लैमर आ जाएगा। तो ग्लैमर नहीं है पहली चीज़। दूसरी चीज़, homeopathy कठिन है। ये कठिन और तब ज़्यादा हो जाती है कि जब थेरेप्यूटिक सिखाने वाला कोई नहीं होता, क्योंकि जो बंदा आपको इंटर्नशिप के टाइम पे जो आपके मास्टर साहब, जो आपके सो कॉल्ड असिस्टेंट प्रोफेसर आपको जो आपकी ओपीडी के अंदर, जो आपकी कॉलेज की ओपीडी में जो बातें सिखाते थे, वो बेसिकली उनको ही ढंग से नहीं आती, because he do not belong to the clinical line, he belong to the education line. दूसरा कारण। तीसरा कारण, जो बच्चे हैं वो मक्कार हैं। homeopathy पढ़ना कठिन है, homeopathy के अंदर अपना कैरियर बनाना एलोपैथी में कैरियर बनाने से दस गुना ज़्यादा कठिन है, ठीक है ना। homeopathy से एक रिजल्ट पैदा करने में homeopath जितना पढ़ाई करता है ना, एक एलोपैथ को उसकी दस परसेंट भी नहीं करनी पड़ती, क्योंकि पढ़े कुछ भी, दर्द हो रहा है तो देगा तो पेन किलर, अब वो पेन किलर का ब्रांड चेंज हो जाता है। एक झोला छाप डॉक्टर एक अच्छे एक लोकल ब्रांड जेनरिक दवा लिखता है, और एक जो बड़ा डीएम है या फिर एमएस डॉक्टर है वो भाई थोड़ी सी महंगी दवा लिखेगा, पर होंगे दोनों वही पेन किलर। पर homeopathy में ऐसा नहीं है, homeopathy में अप्रोचेस बदलती रहती हैं, ठीक है ना। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं homeopathy करना कठिन है। तो ये जो तीन कारण है कि homeopathy से ग्लैमर अभी तक नहीं जुड़ पाया है। क्यों नहीं जुड़ पाया है कि भाई आप जो homeopathy से आप ग्लैमर इसलिए नहीं जुड़ पाया क्योंकि बंदे आ ही नहीं रहे हैं नए। हम कोई ऐसे बहुत सक्सेसफुल लोगों को नहीं देखते, हम एक शहर में गिनती के सक्सेसफुल डॉक्टर्स को देखते हैं, उसके अलावा ऐसे नए एग्जाम्पल सेट ही नहीं होते।
ठीक है ना। दूसरा, होम्योपैथी करना बहुत ज़्यादा कठिन है। तीसरा, एजुकेशन सिस्टम का फॉल्ट है कि हम लोगों को थेरेप्यूटिक्स उस लेवल का नहीं सिखाया जाता जो हमको आना चाहिए, ठीक है ना, जो कलकत्ता के कॉलेजेस में सिखाया जाता है, पर जो हम सेंट्रल इंडिया, नॉर्थ इंडिया वगैरह से हम बिलोंग करते हैं, हम लोगों को वो चीज़ नहीं सिखाई जाती। तो अब आते हैं मिस्टर गैब्रियल के पॉइंट में कि how to start, how to start the clinic. एक बार और मैं देख लेता हूँ उस कमेंट को, how to open homeopathic clinic. तो गैब्रियल जी बस कुछ भी नहीं करना है, कमर कस लीजिए कि मेरे को clinic से ही कमाना है, कमाऊंगा तो clinic से कमाऊंगा, वरना नहीं कमाऊंगा, भूखा मर जाऊंगा। जिस दिन तक आप ये वाली कसम नहीं उठाएंगे आप clinic सेट ही नहीं कर सकते। Clinic सेट करने का एक ही तरीका है कि you should have only one option of your earning, that is your clinic only. और दोस्तों ये इनिशियल फेज में बहुत कठिन होता है, बहुत ज़्यादा कठिन होता है। और मैं सोलो प्रैक्टिस की बात कर रहा हूँ, सोलो homeopathic practice की मैं बात कर रहा हूँ, मैं मिक्सोपैथी की बात नहीं कर रहा हूँ कि आपने एक छोटी झुग्गी के अंदर आपने clinic खोल ली और वहाँ पे आप एलोपैथी भी मिला के दे रहे हो, होम्योपैथी भी मिला के दे रहे हो, आप सारे धतकरम इकट्ठे कर रहे हो। नहीं, आपको सिर्फ होम्योपैथी की प्रैक्टिस करनी है, क्लासिकल होम्योपैथी, क्लासिकल होम्योपैथी जिसके अंदर सिर्फ होम्योपैथिक मेडिसिन देते हैं। और आपको एक प्रण लेना है और आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है, आपको अपने ऊपर विश्वास रखना है कि मेरे को कमाना है तो इसी से कमाना है, सीधी सी बात। ये एक नौकरी जैसा है। नौकरी में भाई मैं जितना अच्छा एक प्राइवेट नौकरी के अंदर अपने बॉस को रिजल्ट में दूंगा तो मेरा बॉस मेरे को उतनी जगह प्रमोशन, उतनी उतना उस हिसाब से मेरे को प्रमोशन देगा। ये बिल्कुल होम्योपैथी में इसी तरह का काम है। मैं जितनी अच्छी स्टडी करूँगा, ठीक है ना, तो सबसे पहला डेयरिंग, ऑडे सपेरे, dare to the, dare to be wise, ये जो एक, एक, ये जो ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन के ऊपर लिखा रहता है ना, aude sapere dare to be wise, ये इसलिए लिखा रहता है क्योंकि होम्योपैथी और होम्योपैथी के अंदर काम करना आज से ही कठिन नहीं है। ये 400 साल पहले से जब से होम्योपैथी की उत्पत्ति हुई तब भी कठिन था, क्योंकि होम्योपैथी के जितने सिद्धांत, लॉ ऑफ नेचर वगैरह वगैरह, ये एलोपैथों को समझ में नहीं आते थे, पर रिजल्ट तो आता था। तो ऐसी जो चीज़ रिजल्ट पैदा करती है और जो मेन स्ट्रीम मेडिकल फील्ड के अपोजिशन में काम करती है, पैराडॉक्स रहती है, ऐसी चीज़ का हमेशा से विरोध होता आया है। तो पहले इसका विरोध कौन करते थे? एलोपैथ करते थे। और हैनीमैन को इसकी उत्पत्ति करने के बाद इसको आगे तक ले जाने में बड़ी कठिनाइयाँ हुई। तो हैनीमैन ने क्या एक्सियम डाला था? Aude sapere, dare to be wise, कि you have to had the dare to be wise. आपके अंदर डेयरिंग होनी चाहिए इस चीज़ के लिए। देखो डेयर करते हैं तभी रिजल्ट्स मिलते हैं। आप देखो ना, ऐसे नहीं चलती ज़िंदगी। आपको क्रांतिकारी डिसीजन लेने पड़ते हैं, आपको क्रांतिकारी रिवॉल्यूशनरी आपको फैसले लेने पड़ते हैं लाइफ में, तो ही वही फैसलों से आदमी बड़ा बनता है। आप एक समझो कि जो बड़ा बनना और छोटे बनने के बीच का जो फ़र्क है ना, ये सिर्फ एक फैसले पर डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो होम्योपैथी को करना, प्रैक्टिसाइज करना और लोगों को उसका एक्सेप्टेंस दिलाना, ये हमेशा से कठिन काम रहा है। पर फ़र्क यह है कि पहले सिर्फ हमारे पायनियर्स तो होम्योपैथी बहुत अच्छी करते थे, वो सिर्फ दुनिया को एक्सेप्टेंस दिलाने की कोशिश करते थे कि भाई देखो हमारी होम्योपैथी में कितना दम है। पर आज हम खुद इसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं और यही कारण है लड़के होम्योपैथिक की डिग्री लेने के बाद या तो एलोपैथिक प्रैक्टिस करते हैं, झोला छाप डॉक्टरों की तरह काम करते हैं, छोटे छोटे बड़े बड़े अस्पतालों के अंदर as a duty doctor slave की तरह काम करते हैं। और ये लड़के साले कुछ भी करने को तैयार होंगे सिवाय होम्योपैथिक प्रैक्टिस के। ये आप देखना मेन इंपॉर्टेंट चीज़, इनसे कुछ भी करा लो, इनसे कुछ भी करा लो, इनसे एक हॉस्पिटल के अंदर काम करा लो, इनसे जो है एलोपैथिक कहीं पे भी बैठा के एलोपैथिक दवाएं लिखवा लो, इनसे कुछ भी करा लो, बस ये होम्योपैथी भर नहीं करेंगे, बकाया दुनिया जहान की सारे काम करेंगे। अब मैं आपसे पूछता हूँ इस आदमी का फ्यूचर क्या है? कुछ भी नहीं है फ्यूचर। जिस दिन गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस स्ट्रिक्ट करी, क्योंकि देखो अपन 21वीं सदी में रह रहे हैं और भारत का जो हेल्थ के सेक्टर में जो स्टेटस है ये दुनिया से छुपा नहीं है, पूरा हर कोई जानता है कि हर एक हॉस्पिटल बीएचएमएस के लौंडे चला रहे हैं, ये सबको पता है। क्यों चला रहे हैं बीएचएमएस के लौंडे? भैया सस्ते बैठते हैं। जितने में एक एमबीबीएस उस हॉस्पिटल में काम करने के लिए छः घंटे के लिए आता है, उतने में चार बीएचएमएस मिल जाते हैं। आप मेरी बात समझ रहे हो? तो ये क्या है, ऑडे सपेरे जो शब्द है, जो मतलब शब्द नहीं है, सॉरी एक एक्सियम है कि डेयर टू बी वाइज। यहाँ पे भी आपको डेयरिंग करनी है और वो डेयरिंग एक क्लिनिक खोलने में तीन प्रकार की डेयरिंग होंगी। पहली डेयरिंग, आपको क्लिनिक खोलना है। देखो जब तक खोलोगे नहीं तब तक उस चीज़ को एक्सपीरियंस कैसे करोगे? देखो स्पेकुलेट नहीं किया जाता इसको, स्पेकुलेशन में नहीं रहना है आपको कि मैं यहाँ खोलूँगा, मैं वहाँ खोलूँगा, मैं कमर्शियल एरिया में खोलूँगा, मैं रेसिडेंशियल एरिया में खोलूँगा, या फिर आज मैं पहले जॉब कर लेता हूँ, जॉब से मेरा थोड़ा बहुत खर्चा चल जाएगा, वो खर्चा चलता रहेगा, मैं प्लस क्लिनिक रन करता रहूँगा, फिर मेरी क्लिनिक धीरे से ग्रो करेगी, तब मैं जॉब छोड़ दूँगा। नो एक्सक्यूजेस एट ऑल, कोई एक्सक्यूज़ की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए आपको। आपको करना है तो सिर्फ होम्योपैथी और करना है तो बस the best time to do anything is now. कोई भी चीज़ को करने का सबसे सही वक्त है, अभी करो, तुरंत करो उसको। तो सबसे पहला डेयरिंग, आपको एक क्लिनिक खोलना पड़ेगा। दूसरा डेयरिंग, इनने जो अगला इसका पॉइंट है इनके वीडियो के अंदर, मतलब इनके कमेंट के अंदर, How to increase the patient flow, how to increase the patient flow. भाई साहब गैब्रियल जी, सबसे पहले भेजे में एक बात बिठा लीजिए कि कैरियर के शुरू के चार पाँच साल सिर्फ मक्खी मारनी है आपकी। वहाँ पे बस एक परीक्षा है कि आपको बैठे रहना है बस। आपके पास पेशेंट फ्लो की बात आप कैसे कर रहे हो भाई? अभी आप हो ही नहीं कुछ, अभी आपने clinic डाली है, कोई आपको नहीं जानता। देखो, कोई आपको नहीं जानता और आप प्रैक्टिस करना नहीं जानते, ये दो बातें आपको समझनी पड़ेंगी। भैया मैं पैसे कब एक्सपेक्ट करूं? आज मैं पंद्रह साल हो गए मेरे को काम करते करते। I am one of the most busy homeopath in the Bhopal. आप मेरा नाम गूगल करेंगे, you will know each and everything about me कि that who is doctor Lalit Kumar Gangele. और मेरे को यहाँ तक आने में कितने टाइम लगा? मेरे को पंद्रह साल लगे। आपने मुझसे बोला ना सर मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूँ, भाई साहब शुरू के पाँच साल मैंने जो अपनी दुकान का रेंट और खर्चे थे वो मेरे को जेब से लगाने पड़ते थे। मैं पाँच साल का एक्सपीरियंस डॉक्टर होने के बाद भी मेरे को पैसे कई बार जेब से लग जाते थे, मैं कमा नहीं पाता था, मैं डिप्रेशन में था। आप भी आओगे और वही आपकी परीक्षा है इसके अंदर। Rome was not built in a day. एक रोम साम्राज्य को बनाने के लिए बहुत संघर्ष लगा, बहुत लोगों की कुर्बानी लगी, बहुत तपस्या लगी, बहुत सेक्रीफाइसेस लगे, तब जाके रोम साम्राज्य बना था। जो एक अंग्रेजी की कहावत है कि the Rome was not built in a day. वैसे ही आप अभी नए हो इस फील्ड में, आपको कोई जानता नहीं है, आपको कोई पहचानता नहीं है, आपके पास क्यों आएगा पेशेंट? क्यों आएगा पेशेंट? आपको बस बैठे रहना है। अब आप बोलोगे सर ऐसे तो मैं डिप्रेशन में आ जाऊंगा, मैं भी आया था डिप्रेशन में, तो क्या करें? तो भाई करने को कम चीज़ें हैं भाई, होम्योपैथी पढ़ो ना आप। आप अपने नॉलेज को अपने कैरियर के शुरुआती फेज में जब आप इस कुर्सी पे बैठे हो, जब आपके पास पेशेंट नहीं है, आप उस नॉलेज को पॉलिश करो। आप ए से लेके जेड तक की मेडिसिन की पूरी लिस्ट बनाओ कि अगर आपकी जैसी भी लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है, अगर आप क्लासिकल करोगे, पॉलीक्रिस्ट पे काम करोगे तो सत्तर अस्सी मेडिसिन निकलेंगी। अगर आप क्लिनिकल पे काम करोगे तो यही लिस्ट लगभग तीन सौ के पार चली जाएगी, थ्री हंड्रेड मेडिसिन। तो भाई ये काम कम है क्या? इसमें मेडिसिन पढ़ना है हमको, इतनी सारी दवाएं पढ़ेंगे हम, हम अपना नॉलेज पॉलिश करेंगे, हम रिपर्टरी पढ़ेंगे। रिपर्टरी कैसे? हम किताब की तरह रिपर्टरी पढ़ेंगे कि जो फर्स्ट ग्रेड रुब्रिक वगैरह जो आ रहे हैं भाई उसमें कौन सी मेडिसिन आ रही है, हम रिपर्टरी पढ़ेंगे। तो आपको अपना नॉलेज पॉलिश करने के लिए आपके कैरियर के शुरू के चार पाँच साल मिलने वाले हैं बस। कब? जब आप प्रैक्टिस पे बैठ चुके हो और एकदम से तो काम आएगा नहीं, है ना। तो जो पहली डेयरिंग है वो है बैठना, एकदम स्टार्ट करना। अगर आप स्टार्ट नहीं करोगे तो आप उसके आगे का कुछ सोच ही नहीं सकते, क्योंकि आप तो सिर्फ स्टार्ट करने के बारे में डिसीजन नहीं ले रहे हो। आपने स्टार्ट कर लिया तो स्टार्ट करने के बाद द सेकंड डेयरिंग, वहां पे टिकना, डटना।
जो टिक जाएगा वो आगे निकल के तर के इस फील्ड के अंदर आप इतना पैसा पीटोगे ना, इतना पैसा पीटोगे आपको अभी अंदाज़ा नहीं है, अभी आप कल्पना ही नहीं कर रहे हो। मैं बहुत सारे होम्योपैथी के मेरे फेसबुक के आईडी से मैं बहुत सारे होम्योपैथी के ग्रुप में जुड़ा हुआ हूँ। तो वहाँ पे कुछ एक पोस्ट आई थी, उस पोस्ट में ये था कि जो एमपी और ये यूपी वगैरह में जो सरकारी जो वैकेंसीज़ हैं उसके अंदर होम्योपैथी को वेटेज सबसे लास्ट दिया गया, सबसे पहला वेटेज आयुर्वेदिक वालों को दिया गया। तो उस पर क्या है, होम्योपैथिक स्टूडेंट्स की यूनियन बवाल कर रही थी कि भाई हमको सरकारी जॉब चाहिए। तो मैंने वो, अब मेरी आदत है, अब रहा नहीं जाता, मैंने वहाँ जाके कमेंट कर दिया कि गधो सरकारी जॉब की ज़रूरत क्या है, अपनी प्रैक्टिस करो और अपना कमाओ। तो उस पर एक बंदा आके मेरे को कमेंट कर रहा था कि बोले भैया डॉक्टर साहब, बोले इतना आसान नहीं है, बोले होम्योपैथी से तो खर्चा भी नहीं चलता। मैं बड़ा ही नाना हुआ। तो फिर मैंने क्या करा, मैंने अपने मेरी कार के साथ एक फ़ोटो थी, ठीक है ना, देखिए मैंने अपनी प्रैक्टिस से आज की तारीख में मैं 12-15 लाख की डीजल कार से मैं चल रहा हूँ। ये कार मैंने अपने खुद के पैसों से ख़रीदी है और ये मैं अभी थर्टी सेवन ईयर्स का हूँ, मैंने आज नहीं, जब मैं थर्टी टू का था ना, आज से पाँच साल पहले ही ख़रीद ली थी ये गाड़ी, क्योंकि मैं चौदह पंद्रह साल से मैं काम कर रहा हूँ। तो दोस्तों भयंकर पैसा है, अच्छा एक स्टेटस है, और जिस ग्लैमर को आप ढूंढते हो ना एलोपैथिक फील्ड के अंदर, वो ग्लैमर भी आपको यहीं मिलेगा। तो पहला डेयरिंग, धंधे पे बैठो, खोल के बैठो, जब तक बैठोगे नहीं कुछ समझ में नहीं आएगा। दूसरा डेयरिंग, टिके रहना। टिके कैसे रहना भाई, इस इनिशियल का स्टार्टिंग का जो टाइम होगा उस टाइम का आप सदुपयोग कर लो, जिससे कि आपको डिप्रेशन में भी आप नहीं जाओगे। हम एक डेढ़ साल डिप्रेशन में रहे, फिर हमको समझ में आया कि यार अपने को तो कुछ आता ही नहीं है। तो जब मेरे को ही कुछ नहीं आता, मेरे को कोई किस बात के पैसे देगा भाई, साफ बात बताओ। जब तुमको आता ना जाता भारत माता, तो पैसा किस बात का मांग रहे हो आप? आप क्यों एक उम्मीद कर रहे हो? और जैसे as far as the doctor is concern, तो कोई बहुत बड़ा आपने तीर नहीं मार लिया, एक बी एच एम एस की डिग्री ले ली। तो there are n number of B H M S doctors all over the India जो आज की तारीख में इक्वलेंट टू अनएम्प्लॉयड है और उससे भी बुरी हालत है इनकी। तो आप ये तो भूल जाओ कि मेरे को डिग्री मिल गई। हाँ, डिग्री पे अगर आप एम बी बी एस होते हो और आप अंगूठा छाप होते हो, कुछ नहीं आता तो भी आप कमा लेते, पर भूल जाओ कि बी एच एम एस डिग्री से आप बस ये हॉस्पिटल में चपरासीगिरी से ज़्यादा काम आपको नहीं कर पाओगे। तो पहला टारगेट क्लिनिक खोलें, दूसरा टारगेट, दूसरा जो डेयरिंग है वहाँ पे टिके रहें। तीसरा जो तीसरा टारगेट होना चाहिए आपका कि आप इतना अच्छा नॉलेज गैदर करो अपने संघर्ष के दिनों में कि वो संघर्ष भी आप झेल जाओगे और आप एक अच्छे डॉक्टर बन के आपके कैरियर के पाँच छः साल के बाद आप, तो दोस्तों नाम जो होता है ना होम्योपैथिक फील्ड में, नाम होने में, एक एरिया में नाम करने में बहुत टाइम लगता है।
मेरा आठ साल तक मेरा कोई नाम, कोई अस्तित्व नहीं था फील्ड के अंदर। आप समझोगे इस बात को, आठ साल मेहनत करी है। आठ साल मेहनत करने के बाद नौवें दसवें साल से मेरे को लगने लग गया कि नहीं, अब इस मार्केट के अंदर भोपाल के मेडिकल फिटर्निटी में मैं ठस गया हूँ। ठसना समझते हो ना, जैसे जब एक बहुत पैक टाइट पैक बेंच है, उस बेंच पे बिल्कुल जगह नहीं और आप जाके वहाँ पे बीच में फंसते हो। एक डॉक्टर को एग्जैक्टली एक शहर के अंदर यही करना पड़ता है, क्योंकि जब हम शहर में आए हैं तो हमारे शहर में आने, हमारे फील्ड में आने के बाद पहले से यहाँ पे बहुत एमडी मेडिसिन, डीएम, सर्जन्स, इस ऐसे बहुत से डॉक्टर हैं जिनका एंडोक्राइनोलॉजिस्ट, जिनका एक शहर में नाम ऑलरेडी चल रहा था। उसके बाद सेकंड लेयर के ऊपर ऐसे बहुत सारे HOMEOPATH हैं जो हमारे सीनियर, सुपर सीनियर हैं, उनका नाम इस शहर में चल रहा था। उसके बाद आता है नंबर हमारा, हमको कोई नहीं जानता, हमको कोई नहीं पहचानता। तो दोस्तों, पेशेंट बढ़ाने का एक ही तरीका है, आप चुपचाप बैठे रहिए। अब आप यहाँ पे गैब्रियल जी एक बात सोच रहे होंगे कि क्या कोई एडवर्टाइजमेंट, कुछ एड कैंपेनिंग से कोई फ़ायदा होता है? देखिए, बहुत थोड़ा फ़ायदा होता है, पर उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ता है। आप एड कैंपेनिंग तब कराइए जब आप काम करना जानते हो, क्योंकि मौका आपको एक बार मिलेगा, आप नए डॉक्टर हो, आपको एक पेशेंट एक मौका देगा, उस मौके को आपको भुनाना है। सीधी सी बात, मेरे पास, मैं क्यों बोल रहा हूँ कि आप प्रैक्टिस खोलने के बाद शुरू के पाँच साल अपने नॉलेज के ऊपर काम करिए, अपने कमजोरियों पे काम करिए। अगर आपका अलाइड सब्जेक्ट कमज़ोर है तो आप अलाइड पे काम करिए, आपका होम्योपैथी कमज़ोर है आप होम्योपैथी पे काम करिए, रिपर्टरी कमज़ोर है रिपर्टरी पे काम करिए, मटेरिया मेडिका कमज़ोर है उस पर काम करो, फिलोसफी कमज़ोर है उस पर काम करो, क्योंकि आपके पास जब पेशेंट आएगा वो आपको एक सिंगल चांस देगा, उस सिंगल चांस में ही आपको उसको अटकाना है खूंटे के अंदर, जैसे मछली पकड़ते हैं ना, उसको अटकाना है। वो अगर एक बार अटक गया, और दोस्तों as far as the advertisement and publicity is concerned regarding the clinic, तो आपके पास पेशेंट का फ्लो सिर्फ माउथ टू माउथ पब्लिसिटी से ही बढ़ेगा, ये आप अच्छे से समझ लेना। आजकल की दुनिया में आप फेसबुक पे एड कैंपेन चला सकते हो, आप गूगल पे चला सकते हो। जैसे मैं गूगल पे हूँ, गूगल के जो मेन पेज पे मेरा प्रोफाइल बना है, मेरा खुद का वेबसाइट भी है, मैं प्रैक्टो डॉट कॉम के ऊपर भी सबसे पुराना मैं डॉक्टर हूँ भोपाल के अंदर जिसने प्रैक्टो की सर्विसेज को स्टार्ट करा था लेना, है ना। मैं जस्ट डायल पे भी था। तो आपको हर तरह की एड कैंपेनिंग की भी ज़रूरत होगी, पर ये सब कैंपेनिंग आपके लिए सिर्फ तब काम करेगी जब आप रिजल्ट दोगे, क्योंकि सबसे बड़ी कैंपेन होती है अब person to person publicity, mouth to mouth publicity. जब आप अच्छा काम करोगे तो आपका एक पेशेंट आपके लिए, एक पेशेंट से मेरे को 500 पेशेंट मिले हैं और ऐसे मेरे पास कम से कम 100 उदाहरण हैं।
आप सोचिए, एक पेशेंट अगर ढंग का आपने सही कर दिया ना तो वो एक एक पेशेंट आपकी सारी पब्लिसिटी के ऊपर भारी पड़ सकता है। क्योंकि लोगों को जब फ़ायदा होता है तो फिर उनके गरे मुर्दे उखड़ना चालू होते हैं, क्योंकि पहले तो सुनने वाला कोई नहीं, किसको बताएंगे। जब अच्छा डॉक्टर मिलता है, हमारे पास ये होता है पूरे के पूरे खानदान पेशेंट है, परिवार के परिवार पेशेंट है। क्यों? क्योंकि कल तक वो किसको बताते, किसको बताते अपना दुखड़ा, कोई है ही नहीं करने वाला। जब करने वाला मिलता है ना, काम करने वाला, तो फिर उनके दुखड़े बाहर आने चालू होते हैं। डॉक्टर साहब मेरे को ये चीज़ है, मेरी बीवी को ये चीज़ है, मेरे बच्चे को ये चीज़ है, मेरी माँ को ये चीज़ है, मेरे पिताजी को ये चीज़ है, और तब जाके पेशेंट का इनफ्लो बनता है। आप समझिए इस चीज़ को गैब्रियल जी। तो ये एक दिन की बात नहीं है। और एज फार एज द आखिरी पॉइंट पे आ रहा हूँ मैं कि भाई हमको फीस क्या चार्ज करनी चाहिए। तो दोस्तों ये डिपेंड करता है in which area you are practising. आप समझिए मेरी बात को। वैसे तो जो HOMEOPATH इस धंधे में ऑलरेडी काम कर रहे थे ना, ये सारा रायता उन लोगों का फैलाया हुआ है कि आज हम लोगों को फीस मांगने में सोचना पड़ता है, ठीक है ना। But I will suggest and I would suggest कि आपको फीस लेनी चाहिए, ठीक है ना। भले से आप दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये चार्ज करें। तो यहाँ पे देखो गैब्रियल जी, समझने वाली चीज़ है कि अगर आप पैकेज वाले फंडे पे काम करेंगे तो आप एक पैकेज बना लो साहब, पंद्रह दिन का मैं इतना लेता हूँ, और पेशेंट अगर पूछता है तो मैं उसको बोलूँगा इंक्लूसिव ऑल, कि इसमें मेरी फीस भी है और मेरी दवाओं के भी हैं। बट दवाओं के पैसे अलग करके रख लेना उसको बताने के लिए कि अगर वो पूछ लेता है कि साहब फीस कितनी है, दवाई कितनी है, तो यू शुड टेल हिम, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आपका एक महीने का पैकेज है तो या तो आप पैकेज सिस्टम पे काम कर सकते हो कि साहब मेरा तो इतना है इतने महीने का, मैं इतने महीने की दवा इतने रुपए में देता हूँ, ये मेरा पैकेज चलता है, इसमें इंक्लूसिव ऑल रहता है। दूसरा तरीका है, या आप तो या तो फीस चार्ज कर दो, पर अगर फीस चार्ज करोगे तो जो फार्मेकोलॉजिकल एसोसिएशन के रेट आपके शहर में दवा के चल रहे हैं, दवा के रेट आपको वही लेने हैं, क्योंकि आप फीस चार्ज कर रहे हो तो आपको कोई हिडन चार्ज नहीं मिलेगा दवाओं की तरफ से। कि अगर एक ड्राम पच्चीस रुपये का चल रहा है और दो ड्राम की कीमत तीस रुपये है तो you should take those amount only, क्योंकि आप फीस अलग से चार्ज कर रहे हो। अगर आप अलग से फीस चार्ज नहीं कर रहे हो तो आप पैकेज के अंदर उस चीज़ को कर सकते हो, है ना। ये दो तरीके हैं। तीसरा तरीका आप ये समझिए कि इनिशियली आपको पेटेंट यूज़ नहीं करना है। उसके दो कारण हैं कि पेटेंट के ऊपर मैंने एक वीडियो डेडिकेटेड बनाया है, आप मेरे चैनल पे जाओगे और चैनल पे जाओगे आप पेटेंट को आप थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे, पेटेंट पे आपको वीडियो मिल जाएगा। तो पेटेंट इसलिए नहीं देना है कि पहले ही हम नए नए आए हैं फील्ड में, हमको एक सस्ता इलाज प्रोवाइड करना है पेशेंट को कि जो उसको वो हमारा फ़ैन बन जाए कि नहीं डॉक्टर साहब ने तो बहुत कम पैसे लिए, बहुत अच्छी दवाएं दी और मैं सही हो गया। अब अगर आप पेटेंट वगैरह इनकॉर्पोरेट कर लोगे, जैसे जनरली लोग आर सीरीज़ रेगवेग की जो आर का आर सीरीज़ आता है कॉम्बिनेशन वो यूज़ करते हैं, तो वो एक आर कॉम्बिनेशन ढाई सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपये का आता है।
तो आपको क्या इनिशियली अपने फेस को, पेशेंट को इनिशियल फेज ऑफ ट्रीटमेंट में ओवरबर्डन नहीं करना है फाइनेंशियली, ठीक है ना। और हमेशा होम्योपैथी में काम करते वक्त ये चीज़ याद रख लेना कि होम्योपैथी के एडवांटेज में से एक एडवांटेज था कि होम्योपैथी चीपर थी, तो हमेशा भी अपनी फीस स्ट्रक्चर को, मतलब कई लोग बोलते हैं सर मैं तो बहुत अच्छा काम करता हूँ, अब तो मैं सीधे एक हज़ार रुपये चार्ज करूँगा कंसल्टेशन, क्योंकि मेरा नाम भी हो गया है, लोग मेरे पास आ भी रहे हैं और मैं जो लोगों को देता हूँ वो ले भी लेते हैं और मेरे को अभी तो मुँह मांगे पैसे मिल रहे हैं, तो मैं सोच रहा हूँ थोड़ा और चार्ज करूँ। देखिए ये गलत है। गलत इसलिए है कि होम्योपैथी का जो पॉजिटिव यूएसबी है, उस यूएसबी में एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि भाई होम्योपैथी चीपर पैथी है और ये हर किसी की अफोर्डेबिलिटी की रेंज के अंदर आती है, दायरे में आती है। तो आपको यू शुड नॉट मिस मतलब मिसलीड नहीं करना है तुमको इस पॉइंट को कि तुम मतलब यह नहीं। और दूसरी चीज़, हमेशा मानव मूल्यों को ध्यान में रख के आप ट्रीटमेंट करोगे। आपने जो अपना फीस स्ट्रक्चर डिसाइड करा कर लिया है, आप उसी के तहत काम करोगे। देखो यूनिफॉर्मिटी आपके काम में होनी चाहिए। अगर आप जो फीस ले रहे हो, जो भी आपका काम करने का तरीका है, whatever the you are charging, आप पैकेज दे रहे हो, फीस ले रहे हो, वो कांस्टेंट होना चाहिए, वो हर पेशेंट के लिए वो वही होना चाहिए। क्योंकि ऐसे हमारे पास कई लोग आते हैं जो एक दूसरे के थ्रू आते हैं, और अगर आपके चार्जेस के अंदर वेरिएशन होगा तो आपकी मार्केट के अंदर वैल्यू ख़राब हो जाएगी। आपको चार्जेस बड़े फिक्स्ड रखने हैं कि भाई मैं पंद्रह दिन की दवाओं के 500-400 लेता हूं, तो आपको हर पेशेंट से वही चार्ज करना है। आप ये नहीं कि आपको कोई बड़ा आदमी दिखा, बड़ी गाड़ी से आया तो आपने उसको उल जलूल कुछ चार्ज कर दिया, या कोई बाहर गांव का आया वो बोल रहा है मेरी आज तबीयत ख़राब हो गई, मैं कल भोपाल, मैं कल अपना शहर छोड़ के चला जाऊंगा, तो आप सोचो कि यार लपेट लूँ इससे तो अच्छे पैसे ले लूँ, 200-300 ऊपर ले लूँ, अब कहाँ आ रहा है वापस। ये मत करिएगा। कभी भी पेशेंट की मजबूरी का फ़ायदा आप नहीं उठाओगे। आपने जो फी स्ट्रक्चर, जो भी मॉडल ऑफ मोनेटाइजेशन आपने डिसाइड करा है अपनी प्रैक्टिस में, आपको उसी के हिसाब से उसको चार्ज करना है। आपने पैकेज बोला है कि मैं भाई पंद्रह दिन की दवाओं के मैं पाँच सौ लेता हूँ, तो चाहे खांसी सर्दी का केस आएगा तो भी तुम पाँच सौ चार्ज करोगे, और अगर कैंसर का पेशेंट आया है और कोई मरते से तुमने जान बचाई है तो भी तुम्हें पाँच सौ चार्ज करना है। ये नहीं कि वो बड़ा केस था तो मैं उसमें बढ़ाऊंगा, नहीं। तो कांस्टेंट आपका प्रैक्टिस होना चाहिए। और गैब्रियल जी, एक होम्योपैथिक धंधे को जमाना, देखो हमेशा से याद याद रखिए, ये सिर्फ एक ऐसी प्रैक्टिस के बारे में हम बात नहीं कर रहे कि मेरी दाल रोटी चल जाए, नहीं। जो ये धंधा है, जो डॉक्टरी का धंधा है, इसके अंदर अंधा पैसा होता है। आज मैं कमा रहा हूँ, आप में से कई के जान पहचान में डॉक्टर्स कमा रहे होंगे, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आप लोग मेरे को इतना सैकड़ों हज़ारों की तादाद में देख रहे हो और आप एक भी डॉक्टर नहीं जानते हो, तो आपको अच्छे से पता है इसमें अंधा पैसा है।
और आपको सक्सेस होने के लिए आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। There is no shortcut towards the success. ऐसा कोई भी शॉर्टकट रास्ता नहीं है जो आपको सक्सेस तक ले जाएगा। आप ये हमेशा याद रख लेना और घोंट के पी जाना इस बात को। कोई HOMEOPATHY के अंदर शॉर्ट टर्म सक्सेस की कोई टिप नहीं है, ट्रिक नहीं है, कोई ट्रेड सीक्रेट नहीं है, कुछ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ है तो कमर तोड़ मेहनत, कमर तोड़ मेहनत, और वो भी सालों की मेहनत। आप ये समझ लेना, ये अच्छे से समझ लेना, सालों की सालों की मेहनत लगेगी तब जाके कहीं एक संस्थान, जो मेरे, मेरी फर्म का नाम है अक्षरस HOMEOPATHIC CLINIC, इसको खड़ा करने को मैंने क्या सेक्रीफाइस किए हैं मैं जानता हूँ, क्योंकि भाई साहब 22 साल का लौंडा था जब मैंने ये फर्म खोल दी थी और मैं 22 साल की उम्र से काम कर रहा हूँ। आज मैं 37 साल का हो गया हूँ, ऑलमोस्ट चा-, साढ़े चौदह, चौदह साल मेरे को कंप्लीट हो चुके हैं। और इन 14 साल के अंदर इतना मेहनत लगा है, इतना स्ट्रगल लगा है, है ना, इतनी पढ़ाई करी है, इतनी ज़्यादा मटेरिया मेडिका पढ़ी है, मैंने बहुत कुछ सेक्रीफाइस करा है, तब मैं आज इस मुकाम पे आ पाया हूँ कि आप लोग मेरे को ये मोबाइल के अंदर और लैपटॉप के अंदर देखने पे मजबूर हो गए कि यार इस डॉक्टर को सुनते हैं कुछ अच्छा बोल रहा है। और ये जितना नॉलेज है, ये नॉलेज आया है बहुत कड़ी मेहनत करके, बहुत स्टडी करके, हजारों घंटों की स्टडी करके। एक एक मेडिसिन को मैं, आप मानोगे नहीं, एक एक मेडिसिन को नौ नौ मटेरिया मेडिका से पढ़ा हूँ मैं। एक एक मेडिसिन लाइकोपोडियम, कलकेरिया कार्ब जैसी दवाओं को हफ्ते हफ्ते पढ़ा, महीनों पढ़ा है मैंने। लाइकोपोडियम को पढ़ा होगा मैंने 1.5 महीना और कलकेरिया कार्ब को पढ़ा मैंने 2 महीना। तो जब आप वैसी मेहनत करोगे, तो जब हम मेहनत अच्छी करते हैं तो उसके समक्ष हम एक अच्छा भविष्य की भी उम्मीद करते हैं। और मुझे लग रहा है कि एज फार एज मेरा बात इस कंसर्न, मैं उस भविष्य की तरफ जा रहा हूँ कि मेरे को आज ग्लैमर भी देख रहा हूँ, मैं, मैं एक बड़ी गाड़ी से घूम रहा हूँ, मैं खुद के अपने ओन्ड प्रीमाइसेस को, ये जो यहाँ पे मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ कमर्शियल एरिया में, ये प्रीमाइसेस मैंने खुद के अपने पैसों से खरीद लिया। सोचिए मेरे को इतना पैसा दिया इस फील्ड ने, मैंने इसको खरीद डाला। ठीक है, ऐसी कार जो लेने में बंदा सोचता है, मैं बता रहा हूँ 40 साल 50 साल की उम्र में लोग नहीं सोच पाते इतना आउट बजट जाके चीज़ लेने को। भाई साहब मैं 32 साल का था तब मैंने वो खरीद ली थी। तो दोस्तों आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपने से अपने भविष्य में, उसके समक्ष आपको प्रैक्टिस और उतनी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके आप उस मुकाम पे पहुंचेंगे। तो this is not all about the survival only. अरे सर्वाइव तो मजदूर भी करता है भाई, एक मजदूर भी, एक दिहाड़ी मजदूर भी अच्छे से सर्वाइव करता है। अच्छा उसको सस्ता राशन गवर्नमेंट देती है 2 रुपये किलो का, और वो बढ़िया काम करता है, रात को अपना पौवा अपना मुर्गा लेके जाता है और ठाट से खाता है। तो it is not about, about the survival.
इट्स अबाउट द कुछ बड़ा करने के बारे में, अपने फर्म को एक बड़ा मुकाम पहुंचाने के बारे में, एक ऐसे स्टेज पे पहुंचने के बारे में कि जहां पे आपको लोग सुने, जहां पे आपको लोग एक्लेम करें। आप मानेंगे नहीं, मेरे से इस चैनल के अंदर मेरे सब्सक्राइबर्स के अंदर एमडी मेडिसिन ने मेरे को सब्सक्राइब करा है, एलोपैथिक फिटर्निटी के लोगों ने मुझे सब्सक्राइब करा हुआ है और वो मेरी बातों को बहुत मानते हैं और समझते हैं। तो दोस्तों बस एक ही है सक्सेस होने का तरीका कि बस लगे रहो, कतई ढीठ, जिद्दी और बेशरम जब तक आप नहीं बनोगे, आप प्रैक्टिस और होम्योपैथिक की फील्ड में आप आगे नहीं जाओगे। आपको बस तीन चीज़ें याद रखनी है, कतई ढीठ, बेशरम और जिद्दी बन जाइए, बिल्कुल अपनी जगह से हिलना नहीं है। क्लिनिक खोलेंगे, शुरू में संघर्ष होगा, वो संघर्ष करेंगे, उस संघर्ष के दौरान बहुत अच्छा हम नॉलेज पाएंगे और उस नॉलेज को हम अपनी पूरी ज़िंदगी कैश करेंगे। हम पूरी ज़िंदगी उस नॉलेज से कमाएंगे और ऐसा वैसा नहीं कमाएंगे भाई साहब, अंधा पैसा कमाएंगे और दुनिया को बताएंगे कि पैसा क्या होता है। ऊपर वाला करे आप सबको ये वीडियो आपके दिमाग पे और आपके ज़मीर पे जाके लगे और आप सब लोग कहीं ना कहीं इससे मोटिवेट हो, यही मेरा उद्देश्य था। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।